सेक्योरिटी वालों ने कहा था कि देखिए आप पूरे हिंदुस्तान में चल सकते हो जमू में भी चल सकते हो मगर आखरी जो चार दिन है कश्मीर में आपको गाड़ी से जाना चाहिए वेनु गोपाल जी ने मुझे कहा पहले और जो और्गनाइज कर रहे थे उन्होंने कहा मैंने स्टेशन ने कहा कि देखिए अगर आप पैदल चलेंगे तो आपके उपर ग्रिनेट फेका जाएगा तो मैंने सोचा कि ऐसे करते हैं मैं अपने घर वापिस जा रहा हूं चार दिन पैदल चलूँगा अपने घर के जो लोग हैं उनके बीच में चलूँगा और मैंने सोचा कि जो मुझे नफरत करते हैं उनको क्यू ना मैं एक मौका दूँ कि मेरी सफीद शर्ट का रंग बद चलूँगा बदल दो इश्रत का रहां लाल कर दो देखी जाएगी मगर जो मैंने सोचा था वही हुआ जमू कश्मीर के लोगों ने मुझे हैंडिनेड नहीं दिया अपने दिल खोल कर प्यार दिया गले लगे मुझे बहुत खुशी हुई कि उन्होंने मुझे अपना माना औ बहुत बहुत स्वागत क्योंकि मैं कन्या कुबारी से चला शुरुआत की और पूरे देश में हम पैदल चले मैं सच बताओं आपको अजीव लगेगा मगर मैं बहुत सालों के लिए हर रोज आठ दस किलोमेटर दोड़ता हूं तो मैंने सोचा था देश कन्या कुमारी से कश्मीर चलने में इतनी मुश्किल नहीं होगी मेरे दिल में था कि यह असान होगा फिजिकली मेरे लिए यह मुश्किल काम मैंने सोचा था बात बदल गई जब मैं छोटा था फुटबॉल खेलता था और कॉलिज में जब मैं फुटबॉल खेल रहा था मैं उसको भूल गया था घुटने में दर्द नहीं होता था भूल गया था उसको दर्द गायब हो गया था मगर कम्यार के बारी से पांच साथ दिन बार घुटने में प्रॉब्लम आई और जबरदस प्रॉब्लम आई पूरा अहंकार उतर गया और मैं सोचने लगा क्या मैं ये जो 3500 किलोमेटर हैं क्या मैं इनको चल पाऊंगा या नहीं तो जो मैंने सोचा था असान काब होगा वो काफी मुश्किल हो गया मगर फिर मैंने किसी ना किसी तरीके से ये काम पूरा कर दिया बहुत कुछ सीखने को मिला बहुत कुछ सीखने को मिला मैं आपको बोलू तो दर्द सहना पड़ा काफी मगर सह लिया रास्ते में एक दिन मुझे दर्द हो रहा था काफी दर्द हो रहा था और मैं सोच रहा था छे साथ घंटे और चलने हैं और उस दिन मुझे लग रहा था कि आज मुश्किल है और एक छोटी सी बच्ची आई दोड़ती हुए आई मेरे पास और मुझे कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ लिखा है मगर तुम अभी मत पढ़ो इसको बाद में पढ़ना और फिर वो मुझे गले लगके भाग गई फिर मैंने सोचा अब पढ़ता हूँ क्या लिखा है तो उसने लिखा था कि मुझे दिख रहा है कि आपके घुटने में दर्द है क्योंकि आप जब उस पैर पे वजन डालते हो तो आपके चेहरे पे दिखता है कि दर्द है मगर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं आपके साथ कन्या कुमारी नहीं चल सकती हूँ क्योंकि मेरे माता पिता नहीं चलने दे रहे है मगर मैं दिल में आपके साथ आपके साइड में चल रही हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप अपने ले नहीं चल रहे हो आप मेरे ले चल रहे हो और आप मेरे भविश्य के ले चल रहे हो और और उसी सेकंड मैं पता नहीं अजीब सी बात है उसी सेकंड मेरा दर्द उस दिन के लिए गायब हो गया दूसरे बात मैं चल रहा था मैं चल रहा था और उस समय उसी समय वहाँ पे थोड़ी सर्दी बढ़ रही थी सुबह का समय था और चार बच्चे आए पता नहीं कहना चाहिए या नहीं तो कह देता हूं छोटे से बच्चे थे बिकारी थे भीक मांगते थे और मेरे पास आए कपड़े नहीं थे मैंने देखा शायद मजदूरी भी करते थे तो थोड़ी मटी थी उन पे खेर मैं ये चीज़े देखता नहीं हूं तो मैं उनके साथ जले लगा गुटनों पे गया ऐसे उनको पकड़ा मैंने क्योंकि मैं उनकी लेवल पे रहना चाहता था और फिर नहीं सुनिये मैं ये बात कहना नहीं चाह रहा था मगर कह दूँगा तो उनको ठन लग रही थी वो काप रहे थे शायद उनको खाना नहीं मिला था छोटे बच्चे मजदूरी कर रहे थे तो मैंने सोचा कि अब अगर ये स्वेटर नहीं पहनते हैं अगर ये जैकेट नहीं पहन रहे हैं तो मुझे भी नहीं पहनना चाहिए। मगर मैं जिचका क्यों आपको बताना चाहता हूं। मैं जिचका क्यों आपको बताना चाहता हूं। जब मैंने ये खतम किया, मैं चल रहा था। तो हमारे साथ एक व्यक्ति थे। उन्होंने मेरे कान में बोला राहुल जी ये बच्चे गंदे हैं इनके पास आपको ऐसे जाना नहीं चाहिए तो मैंने उनसे कहा वो आपसे और मुझसे दोनों से साफ हैं तो देश में कभी-कभी ये विचार धरा दिखाई दे जाती है दूसरी बात आपको बता देता हूँ शायद लोगों को अच्छी ना लगे जब मैं चल रहा था आपने देखा होगा कि बहुत सारी महिलाएं रो रही थी आपने देखा आपको मालूम है क्यों रो रही थी नहीं उसमें से बहुत सारी महिलाएं इमोशनल थी मुझसे मिल कर रो रही थी मगर उसमें बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं थी जिन्नोंने मुझे बोला कि उनके साथ बलतकार हुआ है उनको किसी ने मॉलेस्ट किया है उनके किसी रिष्टेदार ने उनको मॉलेस्ट किया है और जब मैं उनसे बोलता था बेहन मैं पुलीस को बताऊँ तो मुझे कहती थी राहुल जी पुलीस को मत बताईए हम चाहते हैं कि आपको ये बात मालम हो मगर पुलीस को मत बताईए हमारा और भी नुकसान हो जाएगा तो ये हमारी देश की सचाई है ऐसी बहुत सारी और में कहनिया आपको बता सकता हूँ तो फिर मैं कश्मीर के ओर आ रहा था और मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते पे मैं नीचे से उपर जा रहा हूँ मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते से सालों पहले मेरे रिष्टेदार नीचे से उपर आए सवरी उपर से नीचे आए कश्मीर से अलाबाद गंगा की ओर गए और मुझे ऐसे लग रहा था ऐसा लग रहा था कि मैं वापिस अपने घर जा रहा हूँ गर मेरे लिए जब से मैं छोटा था मैं सरकारी घरों में रहा हूँ मेरा अपना घर नहीं है तो मेरे लिए मेरे लिए घर जिसको जो स्ट्रक्चर होता है उसको मैंने कभी घर नहीं माना वो मेरे लिए मैं कहीं भी रह लूँ वो एक इमारत होती है वो घर नहीं होता है घर मेरे लिए एक सोच है एक जीने का तरीका है एक सोचने का तरीका है और यहाँ पर जिस चीज़ को आप कश्मीरियत कहते हो उसको मैं अपना घर मानता हूँ अब यह कश्मीरियत है क्या यह जो शिव जी की सोच है एक तरफ और थोड़ी सी गहराई में जाएंगे तो उसको शुन्यता कहा जा सकता है अपने आप पर अपने अहंकार पर अपने विचारों पर आकरमन करना और दूसरी तरफ इसलाम में जिसको शुन्यता यहां कहा जाता है वहां फना कहा जाता है सोच वही है इसलाम में फना का मतलब अपने उपर आकरमन अपनी सोच पर आकरमन जो हम अपना किला बना देते हैं कि मैं यह हूँ मेरे पास यह है मेरे पास यह ग्यान है मेरे पास यह घर है उसी किले पर आकरमन करना वही है शुन्यता वही है फना और इस धर्ती पे यह दो जो विचार धाराएं हैं इनका एक बहुत गहरा रिष्टा है और यह सालों से रिष्टा है जिसको हम कश्मीरियत कहते हैं यही सोच बाकी स्टेट्स में भी है गांदी जी वैशनव जन्तों की बात करते थे जिसको हम यहाँ शुन्यता फना कहते हैं उसको गुजरात में वैशनव जन्तों कहा जाता है असाम में शंकर देव जी ने भी यही बात कही करनाटक से हमारे यहां जो लोग आए हैं वहां बसवा जी ने ये बात कही केरल में नरायन गुरू ने ये बात की माराश्टा ने जोती बाय फूले ने जी ने ये बात की और यहां इसको हम कश्मीरियत कहते हैं लोगों को जोड़ा और दूसरों पर आक्रमन नहीं करना अपने आप पर आक्रमन करना अपनी कमी देखना मैंने आपको कहा कि मेरा परिवार कश्मीर से गंगा किया और गया था अलाबाद संगम के बिलकुल किराने किनारे वहाँ पास में हमारा घर है तो जब यहां से वो वहाँ गए उन्होंने कश्मीरियत की जो सोच थी उसको गंगा में डाला था गंगा में ले गए उस सोच को और उत्तर प्रदेश में उस सोच को फैलाया था जिसको उत्तर प्रदेश में गंगा जमुना तैजीब कहा जाता है तो उन्होंने मेरे परिवार ने छोटा सा काम कोई बड़ा काम ने किया जो आपने उनको सिखाया जो जम्मु कश्मीर के लोगों ने उनको सिखाया लदाक के लोगों ने सिखाया क्योंकि उसमें बहुत धर्म भी है उनके पास भी वोई सोच शूनियता की सोच उधर भी है वो उसको ले गए और उस स्विचारधारा को सोच को गंगा में उन्होंने रखा तो मैं यह सोच रहा था जब यहां आ रहा था पैदल चल रहा था और मुझे सिक्यूरिटी वालों ने कहा सिक्यूरिटी वालों ने कहा था की देखिए आप पुरे हिंदुस्तान में चल सकते हो जम्मु में भी चल सकते हो मगर आखरी जो चार दिन है कश्मीर में आपको गाड़ी से जाना चाहिए वेनु गोपाल जी ने मुझे कहा पहले और जो और्गनाईज कर रहे थे उन्होंने कहा तीन-चार दिन पहले अड्मिनिस्टेशन ने कहा कि देखिए शायद डराने के लिए कि देखिए अगर आप पैदल चलेंगे तो आपके उपर ग्रिनेट फेका जाएगा तो मैंने सोचा सुनिए मैंने सोचा कि ऐसे करते हैं मैं अपने घर वापिस जा रहा हूँ चार दिन पैदल चलूँगा अपने घर के जो लोग हैं उनके बीच में चलूँगा और मैंने सोचा कि जो मुझसे नफरत करते हैं उनको क्यों ना मैं एक मौका दूँ कि मेरी सफीद शर्ट का रंग बदल दे लाल कर दे क्योंकि मैं मेरे परिवार ने मुझे सिखाया है गांधी जी ने मुझे सिखाया है कि अगर जीना है तो डरे बिना जीना है नहीं तो जीना नहीं है तो मैंने मौका दिया मैंने का मैं चार दिन चलूँगा बदल दो टी-शर्ट का रंग लाल कर दो देखी जाएगी मगर जो मैंने सोचा था वोही हुआ जमू कश्मीर के लोगों ने मुझे हैंड रिनेड नहीं दिया अपने दिल खोल कर प्यार दिया गले लगे और मुझे मुझे बहुत खुशी हुई कि उन्हों ने उन सब ने मुझे अपना माना और प्यार से बच्चों ने बुज़ूर्गों ने आसूँ से मेरा यहां स्वागत किया मैं अब जमू कश्मीर के लोगों से और जो यहां हमारे सेना के लोग काम करते हैं सी आर पी एफ के लोग काम करते हैं उनको मैं कुछ कहना चाहता हूँ सब को जमू कश्मीर के युवाओं को बच्चों को माताओं को सब को सी आर पी एफ के बी एस एफ के आर्मी के जवानों को उनके परिवारों को उनके बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ देखिए मैं हिंसा को समझता हूँ मैंने हिंसा सही है देखिए है जो हिंसा नहीं सहता है जिसने हिंसा नहीं देखिए उसे ये बात समझ नहीं आएगी जैसे मोधी जी है अमिच्शा जी है RSS के लोग हैं उन्होंने हिंसा नहीं देखिए डरते हैं नहीं डरते हैं देखिए डरते हैं यहाँ पे हम चार दिन पैदल चले मैं आपको गैरंटी दे के कह सकता हूं कि BJP का कोई नेता कोई नेता ऐसे नहीं चल सकता है और आप और इसलिए नहीं क्योंकि जम्मु कश्मीर के लोग के लोग यहाँ आरमे के लोगों को CYPF, BSF लोगों को कि थोड़ा सा बताना चाहता हूं देखिए मैं जब 14 साल का था स्कूल में था सुबह जोग्रिफी की क्लास में था मैं पढ़ रहा था सामने बैठा था और मेरी एक टीचर आई अंदर आई और उसने का राहूल तुम्हें प्रिंसिपल बुला रहा है मैं बदमाश था बहुत बदमाश था जब छोटा था बेहन से पूछ सकते हो क्या क्या करता था मैं अभी भी करता हूँ मैंने सोचा प्रिंसिपल बुला रहा है मैंने कुछ गल्ती की होगी अब मार पटेगी वहाँ पे केनिंग होती थी मैंने सोचा था अब केनिंग होगी मेरी मगर जब मैं चल रहा था जो जिस टीचर ने मुझे बुलाया उसको देखकर मुझे कुछ अजीब सा लगा और जब मैं प्रिंसिपल के ओफिस पहुँचा तो प्रिंसिपल थे प्रिंसिपल ने कहा राहुल तुमारे घर से फून कॉल है और जब मैंने उसके शब्द सुने मुझे पता लगया कुछ गलत हो गया है मेरे पैर कहां पे और मैंने जैसे फोन अपने कान पे लगाया तो मेरे मां के साथ एक औरत काम करती है वो चिला रही थी राहुल दादी को गोली मार दी दादी को गोली मार दी 14 साल का था देखिए ये जो मैं कह रहा हूँ ये जो मैं कह रहा हूँ ये जो मैं अभी कह रहा हूँ ये बात प्रधान मंत्री को नहीं समझाएगी ये बात अमिट शाजी को नहीं समझाएगी ये बात दोवल जी को भी नहीं समझाएगी मगर ये बात कश्मीर के लोगों को समझाएगी ये बात सी आर पी एफ के लोगों को समझाएगी ये बात आर्मी के लोगों को समझाएगी उनके परिवानों को समझाएगी तो मेरे उन्होंने मुझे कहा नाम होंगमू है उसका उसने कहा दाधी को गोली लग गई दाधी को गोली लग गई और फिर मुझे गाड़ी में वापस ले गए प्रियंका को मैंने स्कूल से उठाया मैं वापस गए और फिर मैंने वो जग़ा देखी जहां मेरी दाधी का खून था पापा है माँ है माँ बिलकुल हिल गई थी बोलने पा रही थी पिर पिर क्या हुआ तो जब जो हम लोग हैं जिन्हों ने हिंसा देखी है ये जो है ना ये इसको हम बिलकुल दूसरी तरीके से देखते हैं ये आप सब के लिए टेलेफोन है ये हमारे लिए सिर्फ टेलेफोन नहीं है उसके बाद छे साथ साल बाद मैं अमेरिका में था और फिर से टेलेफोन आया 21 में टेलेफोन आया जैसे बहुत सारे जैसे जो पुलवामा में पुलवामा में हमारे सेनिक मरे थे उनके घर टेलेफोन आया होगा हजारों कश्मीरी लोगों की घर टेलेफोन आया होगा सेना के परिवारों को टेलेफोन आया होगा वैसा है टेलेफोन आया पिता के एक दोस्त थे उन्होंने मुझे फोन किया और कहा राहूल बुरी खबर है मैंने उनसे कहां मैं जानता हूँ पापा मर गए कहते हैं मैंने का धन्यवाद फोन रख दिया तो मेरा कहना है मेरा कहना है जो हिंसा करवाता है जैसे मोदी जी है अमिच्छा जी है अजीट डोवल जी है आरेसेस के लोग है वो इस बात को समझ नहीं सकते है वो दर्द को समझ नहीं सकते है हम समझ सकते है पुल्वामा के जो सैनिक थे उनके बच्चों के दिल में क्या हुआ मैं जानता हूँ मेरे दिल में वो ही हुआ है जो यहाँ पे कश्मीर में लोग मरते हैं उनके दिल में क्या होता है जो phone call आता है क्या लगता है वो मैं समझता हूँ मेरी बहन समझती है तो कल किसी journalist ने मुझसे पूछा यात्रा का क्या लक्ष है कहा कि यात्रा क्या अचीव करना चाहती है जम्मो कश्मीर में क्या अचीव करना चाहती है मेरे उस समय दिमाख में आया मगरे मैंने कहा नहीं बोलता हूँ कल भाचन में बोलूँगा यात्रा का लक्ष है कि ये जो phone call है चाहिए आर्मी के हो चाहिए SCRPF के हो चाहिए कश्मीर के लोगों के हो ये phone call बंद हो जाए कि ये phone call किसी बच्चे को किसी बेटे को ना लेना पड़े मेरा लक्ष ये जो phone call है इनको बंद करने का है अब अब देखिए BJP RSS के लोग आक्रमन किस चीज़ पर कर रहे है मुझे गाली देते है मैं उनका धन्यवाद करता हूँ क्योंकि मैं जो मैंने आपको शुनियता की बात की शिव की बात की उसको मैं समझता हूँ और मैं दिल से उनका धन्यवाद करता हूँ कि जितना भी वो मेरे उपर pressure डालें जितनी भी गाली लगाएं जो भी वो करें उससे मैं सिर्फ सीखता हूँ तो मैं एक प्रकार से उनका धन्यवाद करता हूँ मगर जो मैंने आपको बात बोली पहले चाहे वो कश्मीरियत है चाहे वो वेशनो जनतो है चाहे वो शंकर देव जी है बसवा है नरायन गुरू है तिरुवलवार है जो टमिल नाडू के बड़े पोईट है फूले जी है और जो कश्मीरियत है ये इस विचारधारा पर आकरमन कर रहे है और ये जो विचारधाराएं हैं ये इस देश की नीव हैं इस देश की foundation है और आपने जो किया जो यात्रियों ने किया हम सब ने किया इस विचारधारा की रक्षा के लिए किया है मैंने ये काम अपने ले नहीं किया मैं ऐसा काम अपने ले कभी करी नहीं सकता हूँ मैंने ये काम हमारे कांग्रेसी मित्रों को ये अच्छा ना लगे मगर मैंने ये काम कांग्रेस पार्टी के लिए भी नहीं किया है मैंने ये काम और हम सब ने ये काम हिंदुस्तान की जनता के लिए किया है और और हमारी कोशिश है हमारी कोशिश है कि जो विचारधारा जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है उसके खिलाफ हम खड़े हो मिल कर खड़े हो नफरत से नहीं क्योंकि वह हमारा तरीका नहीं है मुखबत से कड़े हो मैं जानता हूँ कि अगर हम मुखबत से कड़े होंगे प्यार से बात रखेंगे तो हमें सफलता मिलेगी और उनकी जो विचारदारा है उसको हम सिरफ हराएंगे नहीं मगर उस विचारदारा को हम उनके दिलों से निकाल देंगे तो आपने देश की जनता ने हमारा समर्थन किया हमारी कोशिश है कि हमें बीजेपी ने एक जीने का तरीका राजनेतिक तरीका दिखाया है हमारी कोशिश है कि हम एक और तरीका जो हिंदुस्तान का तरीका है महबबत का तरीका है वो हम देश को दिखाएं हम देश को याद दिलाएं कि हिंदुस्तान महबबत का देश है इस्जत का देश है भाईचारे का देश तो हमने जो कहा था छोटा सा कदम लिया है बड़ा कदम नहीं है नफरत के बाजार में महबबत की दुकान कुलने की कोशिश की धन्यवाद जेहिन हम राहूल गांदी जी को उनके सारे नेशनल ये जो पद्यात्री थे और यहां पर आज के मोके पर जो हमारे मेमान दूसरे पार्टियों से आये थे उनके लीडरान आये थे सी डेवले सी के मेंबरान थे मेंबर पार्लिमेंट चीफ मिनिस्टर्स पी सी सी प्रेजिन्ट्स और जो भी यहां आज मौझू थे उन सब को शुक्रिया करते हैं और अभी फंक्शन को समापन करते हैं पर दूसरे आज मौझू थे पहसं वादमा में दूरत वारी जए हो ये बहुत बापे दूर तुम्हारे ये हो जिनकर मनगा जिनायत जियरे भारत भाध्य विधाटा पंजाब सिंद गुजरात भराता नाविड उद्धर वंगा इंद हिमाचल या मुनागंदा उचल जलती तरंगा तव शुब नामे जागे तव शुब आशिशम आगे जाहे तव जय काथा जन जन मंगल दायक जय हे भारत भाध्य विधाटा जय हे जय हे जय हे जय हे जय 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 हे